राम राम भाई सारे ने आप सभी का स्वागत है आज हमारे एक और क्लास के अंदर। आज हम सत्तर दिन का चैलेंज लेकर के आए हैं। कितने दिन का? सत्तर दिन का चैलेंज लेकर के आए हैं। सत्तर दिन के ये फर्स्ट दिन होने वाला है। सत्तर दिन के अंदर ये हमारा पहला दिन होने वाला है और आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं आने वाली भर्तियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली हैं। आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट और महत्वपूर्ण होने वाली हैं। इस क्लासों के अंदर जो भी आपके सिलेबस के आधार पर होगा वो पढ़ाई जाएगी। आज की जो क्लास है वो चार फरवरी तक ऐसी इस प्रकार से आपको क्लासें मिलती रहेगी चार फरवरी तक। किसकी? कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2023 के अंदर आई थी और उसकी परीक्षा है वो चार तारीख को आयोजित हो गई। ठीक है, चार तारीख को इसकी जो परीक्षा है वो आयोजित हो रही है। तो इसके जो important question, previous question paper, जो पिछले जो क्वेश्चन पेपर हुए इसके वो, और भी इसके जो सिलेबस के अंदर हिंदी जो भी आपका है और कृषि के अंदर एग्रीकल्चर के अंदर जो भी आपके आता है वो भी इसके अंदर पूछा जाता है, तो उसके क्वेश्चन और राजस्थान जी के, तो ये क्वेश्चन आपके लिए हम इस क्लास के अंदर लेके जाएंगे। सौ क्वेश्चन का पेपर होगा ये आपका, प्रत्येक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा, यानी कि तीन सौ नंबर का क्वेश्चन होगा। उसमें से आपको ढाई सौ प्लस लाने पड़ेंगे, दो सौ पचास प्लस इसके अंदर नंबर आपको लाने पड़ेंगे, तभी इसके अंदर आप है वो अच्छे से जो है आगे जा पाएंगे, पद जो है नौकरी आपकी लग जाएगी। ठीक है, तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, देख, कालीबंगा की, कालीबंगा किस सभ्यता, आ, किस न, कालीबंगा सभ्यता, ठीक है, की नहीं है यहाँ पर, की साइलेंट है। काली संग, कालीबंगा सभ्यता किस नदी के किनारे फैली हुई है? ठीक है, कालीबंगा किस नदी के किनारे फैली हुई थी? ऑप्शन है माई, बेड़च, सरस्वती नदी, आहाड़ नदी। तो इसके अंदर राइट आंसर हो गया दोस्तों सरस्वती नदी, इसके अंदर राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किसने 1950 से 1951 कालीबंगा की पहचान की? उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ इक्यावन के बीच में किसने कालीबंगा की खोज की थी, किसने इसकी पहचान की थी? तो इसका सही जो है वो कौन सा होगा? देखिए ऑप्शन है आपके सामने, जेपी जोशी, ए घोष, बी लाल, बीबी लाल और एस डी सांकलिया। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए घोष। क्या हो जाएगा? ए घोष ने जो है वो कालीबंगा सभ्यता की पहचान की, इसकी खोज की। अगला सवाल है, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन है? कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन है? तो इसके अंदर दोस्तों ऑप्शन है कवि एंड अत्रि, केवल महेश के, कवि एंड महेश, कवि अत्रि एंड महेश। तो इसके अंदर राइट आंसर कौन, कौन सा होगा दोस्तों? कवि अत्रि और महेश, कवि अत्रि और महेश। ठीक है, कवि अत्रि एंड महेश इसके अंदर आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगला सवाल है आपके सामने सोता, बड़ली प्रशस्त, बड़ली प्रस्तर अभिलेख प्राप्त हुआ था। बड़ली प्रस्तर अभिलेख प्राप्त हुआ था अंबा माता मंदिर से, मंदिर में, भिलोट माता मंदिर में, शिव मंदिर में, सावित्री मंदिर में। सही जवाब क्या होगा फटाफट से कमेंट बताइए, बताइए फटाफट से इसका सही जवाब क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा भिलोट माता मंदिर में, ठीक है दोस्तों, क्या होगा? भिलोट माता मंदिर में भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है पांचवा सवाल, हिंदुस्तान मशीन टूल्स कहाँ पर स्थित है? हिंदुस्तान मशीन टूल्स कहाँ पर स्थित हैं? कोटा, जयपुर, सीकर, अजमेर। बताइए सही आंसर क्या होगा इसका, फटाफट से बताइए कमेंट के अंदर। और आपको लास्ट में बताना है, यहाँ पर 20 क्वेश्चन में लेकर गए हैं, राजस्थान जीके के 20 क्वेश्चन है, उसमें से आपके कितने सही होते हैं वो आपको बताना। अगर इसमें से आपके 15 सही हुए हैं तो, तो आप इस परीक्षा के लायक हैं, नहीं तो आप और भी तैयारी करने की जरूरत है, ठीक है। तो फटाफट से देखते हैं कौन कौन इसका सही आंसर बता देता है फटाफट, ठीक है। कमेंट में आपको बताना है लास्ट में कितना सही होते हैं आपके, ठीक है। तो इसका क्या होगा, तो इसका दोस्तों हो जाएगा अजमेर, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है पांचवा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बनास के दाएँ किनारे पर नहीं मिलती है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी बनास के दाएँ किनारे पर नहीं मिलती है? बेचड़, बेड़च, ठीक है, बेड़च, गोलवा, सोडरा, बजा, जीन। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोडरा। अगला सवाल सातवां, सातवां सवाल है, राजस्थान में रामसागर अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? राजस्थान के अंदर रामसागर अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है कोटा, धौलपुर, चूरू, हनुमानगढ़। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों धौलपुर। क्या होगा दोस्तों? धौलपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है आठवां, राजस्थान की परवनव्रत वृहत सिंचाई परियोजना किस जिले में स्थित है? राजस्थान की परवनव्रत वृहत जो सिंचाई परियोजना है वो किस जिले के अंदर स्थित है? ऑप्शन है धौलपुर, झालावाड़, कोटा, चित्तौड़गढ़। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा झालावाड़, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, नोवा। सर्रा जिसको तीव्रसा जो है रोग संबंधित हैं, सर्रा या तीरबसा जो रोग है वो किससे संबंधित है? तो आपको इसके अंदर बताना है किससे संबंधित हो जाएगा ये। ऑप्शन है बकरी में, ऊँट में, भैंस में, सुअर में। तो इसका जो सही जवाब है वो सुअर में हो जाएगा दोस्तों। कौन सा क्या होगा इसका सही आंसर? सुअर के अंदर ये जो है रोग है वो होता है, ठीक है। अगला है दसवां क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन है लोक देवता जिसका मुख्य मंदिर लूणी नदी के किनारे हैं। ऑप्शन है पाबूजी, तेजाजी, मेहाजी, मल्लीनाथ जी। तो आप सभी को पता है कि मल्लीनाथ जी का मेला है और मल्लीनाथ जी का जो मंदिर है वो लूणी नदी के किनारे पर बसा हुआ है। कहाँ पर है? लूणी नदी के किनारे। और ये मल्लीनाथ जी का मेला है ये कहाँ पर भरता है? कहाँ पर भरता है दोस्तों? ये तिलवाड़ा बालोतरा के अंदर भरता है। कहाँ पर? तिलवाड़ा बालोतरा के अंदर, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए क्या है, दैनिक नवज्योति का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ? दैनिक नवज्योति प्रकाशन कब आरंभ हुआ? ऑप्शन है 1935, 1936, 1937 और 38। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा 1936 के अंदर ये जो प्रारंभ हुआ, ठीक है। अगला सवाल आपके सामने है बारहवां, धनोप माता का मंदिर कहाँ स्थित है? धनोप माता का मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है अजमेर, भीलवाड़ा, जोधपुर, बीकानेर। तो इसका सही जवाब दोस्तों हो जाएगा भीलवाड़ा। क्या होगा दोस्तों इसका सही जवाब? भीलवाड़ा इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है आपके सामने, अगला जो प्रश्न है वो है नलिया नलियासर में आहत मुद्राएं, इंडो ग्रीक सिक्के एवं गुप्तकालीन चांदी के सिक्के के साथ साथ 105 तांबे की मुद्राएं भी मिली हैं, ये कहाँ स्थित हैं? तो इसको आपको बताना है ये कहाँ पर स्थित हैं। ऑप्शन है माउंट आबू, माउंट आबू सिरोही के अंदर, सांभर जयपुर, पुष्कर अजमेर, डीडवाना नागौर। तो क्या होगा इसका सही जवाब दोस्तों? तो इसका जो सही जवाब है दोस्तों हो जाएगा सांभर जयपुर। क्या हो जाएगा दोस्तों? सांभर जयपुर इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है आपका जो है चौदहवां, नागभट्ट द्वितीय ने मुसलमानों को पराजित किया, इसकी जानकारी कहाँ से मिलती है? तो इसके ऑप्शन है ग्वालियर अभिलेख से, जोधपुर अभिलेख से, पठारी स्तंभ अभिलेख से, ओसिया अभिलेख से। तो बताइए क्या होगा इसका सही जवाब? तो इसका जो सही आस वो उत्तर है वो क्या होगा बताइए फटाफट से। तो इसका सही जवाब जो उत्तर है वो हो जाएगा ग्वालियर अभिलेख से। कहाँ से दोस्तों? ग्वालियर अभिलेख से ये जो है जानकारी मिलती है, ठीक है दोस्तों। अगला सवाल है आपका पंद्रहवा, नागभट प्रथम प्रतिहार के दादा का क्या नाम था? नागभट प्रथम प्रतिहार जो शासक था उसके दादा का नाम पूछ रहा है, क्या था उसके दादा का नाम? तो देखिए ऑप्शन है गुरु हरिश्चंद्र, महेंद्रपाल, गोप भोगभट्ट या फिर रजील। तो इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो रजील हो जाएगा। क्या दोस्तों? रजील था नागभट प्रथम प्रतिहार के दादा का जो है इसके दादा थे, ठीक है। नागभट प्रथम प्रतिहार शासक था, इसके दादा थे, थे वो थे रजील थे, ठीक है दोस्तों। सोलहवां क्वेश्चन, नागरी नागरी प्रसारिणी सभा की स्थापना धौलपुर में जनता को जागृत करने के लिए किस वर्ष की गई? तो ऑप्शन है 1940, 1934, 1930, 1944। तो इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो उन्नीस सौ चौंतीस हो जाएगा। क्या दोस्तों? उन्नीस सौ चौंतीस के अंदर इसकी जो है स्थापना की गई, ठीक है दोस्तों। अगला जो प्रश्न है, नागौर जिले में मकराना में किस, नागौर जिले के मकराना में किस प्रकार का संगमरमर मिलता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो ऑप्शन है सिलिसियस, कैल्साइटिक, डोमो, डोमोमाइटिक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो हो जाएगा कैल्साइटिक। कैल्साइटिक जो है संगमरमर है वो नागौर जिले के अंदर मिलता है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगला जो सवाल है वो है अठारहवा। अठारह सवाल है, नाथ संप्रदाय की प्रमुख गद्दी राजस्थान में किस स्थान पर है? नाथ संप्रदाय की प्रमुख गद्दी, गद्दी या पीठ राजस्थान के किस स्थान पर है? ऑप्शन है जोधपुर, नाथद्वारा, उदयपुर, नयारना, ठीक है, नया नारायणा, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? तो इसका सही जवाब होगा जोधपुर के अंदर। कहाँ पर दोस्तों? जोधपुर के अंदर, ठीक है। अगला सवाल है उन्नीसवां, नाथद्वारा का राधा कृष्ण नृत्य परंपरा का नृत्य है जो पुरुष महिला द्वारा युगल रूप में होली के अवसर पर किया जाता है, वह नृत्य कौन सा है? तो ऑप्शन है सरी नृत्य, डांग नृत्य, पेजण नृत्य, दविसक्री नृत्य। तो इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो हो जाएगा डांग नृत्य, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा? डांग नृत्य, ठीक है। अगला सवाल है आपके सामने बीसवा, लास्ट क्वेश्चन आपके हैं, नाथद्वारा के श्री नाथ जी मंदिर में किस भगवान की प्रतिमा है? नाथद्वारा के श्री नाथ जी मंदिर के अंदर किस भगवान की जो है प्रतिमा लगी हुई है? तो देखिए इसके अंदर आपके ऑप्शन है भगवान श्री राम की, भगवान श्री कृष्ण की, भगवान हनुमान जी की या सर्वधर्म उपासना स्थल बिना प्रतिमा के। तो आपको बताना है क्या होगा इसका सही जवाब। तो भगवान श्री कृष्ण की प्रतिमा लगी हुई है। किसकी दोस्तों? भगवान श्री कृष्ण भगवान की इसके अंदर जो है वो प्रतिमा लगी हुई है। अब आपको बताना है कि आपके 20 में से कितने सही हुए, ठीक है। आपके बीस में से कितने सही हुए क्वेश्चन वो आपको कमेंट बताना है। अगर आप चाहते हैं कि इस क्वेश्चन की मैं व्याख्या करूं तो आप कमेंट के अंदर बता दीजिएगा, मैं व्याख्या के साथ भी वीडियो बना सकता हूं, ठीक है। लेकिन टाइम ज़्यादा लगता है, आप वीडियो देखते नहीं हो, तो आपको बताना है। अगर मैं व्याख्या करूं, जिसके भी ज़्यादा कमेंट होंगे व्याख्या पर, तो मैं क्वेश्चन की व्याख्या भी करते करते आपको समझा दूंगा, ठीक है। तो अगले कल वीडियो के अंदर मिलते हैं, आ, कल क्लास के अंदर, ठीक है। तो फटाफट से शेयर कर दीजिए क्लास को और कल मिलते हैं।